नवरातरी का पवित्रतियोहार देवी की आरातना, उस्सह, उमन, हर्सुलास का प्रतीक है जो देवसपर में मनाये जाता है खासकर गुजरात माराष्ट में इस तोवार का बड़े पेमाने पर गर्वा डांस का उजन किया जाता है जिसमें बड़ी संक्या में लडकी-लडकीया पहुँचते हैं लेकिन इस बार हिंदू संगटनों ने ऐसे कारकरम में गेर हिंदू की नो एंटरिक की हुई है इसके बावजुत भी कुछ मुस्लिम युवक हिंदू नाम से कारकरम में पहुँचने की कोशिस करते हैं जिसको लेकर काफी विवाद हुआ है, एमदबाद के एक गर्वा कारकरण में हिंदू बता कर कुछने की कोशिस कर रहे, कुछ मुस्लिम युकों के हिंदू संगटन के कारकरताओं न जम कर पिटाई की है, आखिर हिंदू तेहवार में किसी और नाम से कुछने का मतलब क्या ह होता है, आखिर इसके पीछे नियत क्या है, इस रिपोर्ट में देखिए। नवरात्री के दोरान गुजरात समेत देश के अलग-अलग शहरों में इन दिनों जोर्शोर से गर्बा मनाया जा रहा है, वहीं इस आयोजन को लेकर जगए-जगए बजरंगदल और वी-चपी के कार्यकरता भी अलर्ट पर, क्योंकि इस आयोजन में गैर हिंदू की एंट पुलिमो द्वारा हिंदू नाम से घुसने का मामला सामने आया है, आरोफ है कि कुछ मुस्लिम युवक हिंदू नाम रख कर गर्बा पंडाल में घुसे और उन्होंने हिंदू लड़कियों की फोटो भी खीचे और गलती रादे से फसाने की कोशिश भी की, मामले की जानक यह वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल है, जिसके बाद इलाके में तनाव का माहूल भी है जो पीडियों की जरूरी होती है तब सब प्रशाशन को यह पर अठी से जानगना चाहिए, कोई बी और वी बी प्रॉब्लम नहों हो और उसका प्रश्रम तो जानगना चाहिए लेकिन कहीं ना कहीं जो बजरंगल के लोग से उन्होंने जिस प्रकार से जो कारिय किया, वो क्या सही प्रकार से वो ठीक सा या उनको कानूनी कारेवाई के लिए देना चुए है। बलकी महराष्ट्र मध्यप्रदेश में भी ऐसे ही मामले सामने आये हैं। कहीं उनकी नियत में खोट को दर्शाता है। इस मामले को लेकर क्या क्या प्रतिक्रियाय आई हैं ये भी आपको सुनाते हैं। बजरंग दलने सर्च उप्रेशन हाथ किया था। जिस गरबा पंडाल में वीधर्मी अपने लव जिहाद का शडियंत्र की सोच लेके आते हैं। उसको रोकने का कारिय बजरंग दलने किया था। कुछ दिल पहले जो गटना बनी है। नवरात्री पंडाल में से बजरंग दलने के कार्य करताओं ने वीधर्मियों को रुका दा और कुछ वीधर्मियों को गर्बा पंडाल में से हिंदु बहन को फसाने के लिए आये उनको बाहर निकाला था शक्ति की आरहतना कि देख होती है मा की पूजा के देनेंडी और सुभावी कुछ उसे हमारी संस्क्रती मंत्री दी है वो इस बारे में इस पश्ट के चुकी है तो जो भी बिष्की आएगा तो गर्वा के खायो जब देखना होगा तो आई गार्ड पूटा देखने हैं परजान सकी हो इससे कोई अपनी इस्तिवा निर्माहतना हो कोई भी पंडाल में अगर गर्वा पंडाल में जाते हैं तो वहाँ पर उनका आइडेंटी चेक दिख किया जाए और मुस्लिम संदाय के लोगों को वहाँ पर जाने ना दिया जाए हम हमारी पुजा पद्धती को शुद्ध रखना चाहते हैं, करना चाहते हैं और दूसरी बात, किसी भी प्रकार से मुस्लिम समदाय के लोगों के पंडाल, उनकी वस्तु हैं उनका वहाँ वो सबकार वर्जित होना चाहिए हमारे धार्मिक कारक्रमों में पहचान चुपा कर कोई भी गर्भा पांडलों में प्रविश ना करें, किसी प्रकार का एक जूटा वाता वर्णवा ना बने, इसलिए जो भी वेक्ति आए, अपनी पहचान लेकर आए, पहचान चुपा करना है जब इसलाम में बुथ परस्ती, संगीत, डांस, हराम है तो हिंदू तेवहारों में जाने का मतलब क्या? कोड में खाज ये गर्भा डांस में प्रवेश भी हिंदू नाम बता कर, अगर जूट बोल कर कहीं जा रही है, इसका मतलब साफ है, ये नियत में खोट है मुस्लिम बहुल एरिया में राम नौमी या दुर्गा विसर्जन का जुलूस निकालने पर कितनी बार अटैक हो चुके हैं, तो जब जुलूस बरदार्स नहीं तो हिंदू तेवहारों में जाने की छटपटा हट क्यूं? सवाल उठता है कि जो मुस्लिम संगठन सल्मान खान, शारु खान के गणेश पूजा करने पर एतराज जताते हैं मुस्लिमों के मंदिरों में पूजा करने गणपती बप्पा की जैब बोलने पर उनके खिलाफ फत्वा निकाल देते हैं वो मुस्लिम संगठन आखिर गर्बा पंडाल में मुस्लिम युवकों के घुषने पर चुपी क्यों साथ कर बैठे? अगर वे इसे भायचारा की मिसाल बताते हैं, तो हिंदू मंदिर में कुरान की किताब रखने पर दंगे फसाद क्यों हो जाते हैं? क्यों गैर मुस्लिमों की हत्ताई तक की जाती है? क्यों अपने को मुस्लिम बहुल एरिया बताकर राम नौमी के जलूस पर पत्थ्राओ किया जाता है? नियूज वोच इंडिया के लिए ब्योरो रिपोर्ट